Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग DSSSB का PGT ECONOMICS का जो question paper हमने स्टार्ट किया हुआ था उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। इस question paper के ऑलरेडी चैनल के ऊपर छः पार्ट हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसके अंदर हमने 110 क्वेश्चंस को सोल्व कर लिया है। और आप लोगों को पता है कि दिल्ली का जो PGT ECONOMICS का एग्ज़ाम होता है, इसमें हमारे सब्जेक्ट के 200 क्वेश्चंस आते हैं। हम दो या तीन वीडियोस में इस question paper को ख़त्म कर लेंगे। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट ECONOMICS के PREVIOUSYEARQUESTIONPAPERS को सोल्व किया हुआ है। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल, हमारे Telegram channel economics by DD से भी जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर जो भी टॉपिक यहाँ डिस्कस करते हैं उसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो आज हम क्वेश्चन नंबर 111 से डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 111 को पढ़िए। 111 में बोला क्या गया है? क्वेश्चन में बोला है which of the following statement is not correct regarding the change in the price of a product in a free market. Question में आपसे ये पूछा है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, किस बारे में, जो प्राइसेस फ्री मार्केट में चेंज होते हैं। फ्री मार्केट में प्राइस में चेंज हो रहा है और इस प्राइस में चेंज के लिए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए आपको ये समझना होगा फ्री मार्केट का मतलब कि जहाँ पर मार्केट को चलाने के लिए गवर्नमेंट वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है, डिमांड और सप्लाई की जो पावर्स होती हैं वो क्या करती है, मार्केट को चलाती है। अगर किसी प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा है तो प्राइसेस अपने आप बढ़ जाएगा, अगर डिमांड कम है तो प्राइसेस अपने आप कम हो जाएगा। ठीक है, डिमांड के अकॉर्डिंग सप्लाई हो जाएगी, लेकिन सारी की सारी पावर्स मार्केट में डिमांड और सप्लाई पर डिपेंड करेंगी। ठीक है, अब देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट को पढ़िए, the change in price is governed by the government. First statement में बोल दिया कि प्राइसेस में जो चेंज होगा, प्राइस कम होगा या प्राइस ज़्यादा होगा, उसको गवर्न कौन करेगा, गवर्नमेंट गवर्न करेगी। गवर्नमेंट ही ये देखेगी कि प्राइस में कितना चेंज हुआ, कम होना चाहिए या ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन आप लोगों को पता है कि फ्री मार्केट इकोनॉमी में गवर्नमेंट का कोई रोल होता ही नहीं है, तो प्राइस में होने वाले चेंज को वो गवर्न नहीं करती। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर फर्स्ट स्टेटमेंट ही आपकी क्या हो गई, रॉन्ग हो गई है। सेकंड स्टेटमेंट को पढ़िए, the change can be provide an incentive to reallocation resources. ये सेकंड स्टेटमेंट में बोल रहा है कि फ्री मार्केट इकोनॉमी के अंदर जो चेंज होता है प्राइस का घटना या बढ़ना, उसकी वजह से आप अपने रिसोर्सेज को रीएलोकेट कर सकते हो। ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि अगर किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस मार्केट में बहुत कम चल रहा है और एक प्रोड्यूसर को लगता है कि उसको कोई बेनिफिट नहीं हो रहा, तो वहाँ से वो अपने संसाधनों को निकाल सकता है, किसी और प्रोडक्ट को बनाने में उसको यूज़ कर सकता है। तो ये स्टेटमेंट तो ठीक है कि जो प्राइस में होने वाला चेंज है आपको एक इंसेंटिव देगा अपने रिसोर्सेज का रीएलोकेशन करने के लिए, लेकिन फर्स्ट स्टेटमेंट में ये कहना कि प्राइस में जो चेंज है उसको गवर्न करती है गवर्नमेंट, वो भी फ्री मार्केट में, ये बात बिल्कुल गलत है। और हमें यही ढूंढना था कि कौन सी बात करेक्ट नहीं है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन फर्स्ट राइट है, ऑप्शन फर्स्ट राइट जो है ऑप्शन नंबर डी में गिवन है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है when a firm in a monopolistic competition are making economic profit. ये क्या बोल रहा है कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की सिचुएशन है, ठीक है, कैसा कि ए आर ऐसा, एम आर ऐसा। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि एक फर्म को इकोनॉमिक प्रॉफिट जो है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन एकाधिकार प्रतियोगिता में कब होंगे। अब हम इसके ऑप्शंस पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑप्शन देखिए, क्वेश्चन में ये बोल दिया ना आपको, क्वेश्चन को ध्यान रखना कि एक फर्म है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है और उसको इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहे हैं, तो क्या होगा। इकोनॉमिक प्रॉफिट की फर्म को सेल परचेज करके प्रोडक्ट का फायदा हो रहा है। फर्स्ट है कि firm will enter the industry, कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की सिचुएशन में अगर फर्म्स को इकोनॉमिक प्रॉफिट हो रहे होते हैं तो नई फर्म क्या करती है, मार्केट में एंटर कर जाती है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई आपकी, राइट हो गई।
And demand will decrease for original firm, ये बात भी सही है। मान लो ए फर्म थी, पहले 50 प्रोडक्ट बेच रही थी और 500 का प्रॉफिट गेन कर रही थी, लेकिन बी फर्म को पता लगा कि जो ए फर्म प्रोडक्ट बेच रही है उसको बेचने से फ़ायदा ज़्यादा हो रहा है, इकोनॉमिक प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है, तो नई फर्म मार्केट में एंटर कर सकती है, क्योंकि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है, फर्म के एंट्री करने में कोई बैरियर है नहीं। तो उस सिचुएशन में जो डिमांड ए फर्म जो है वो क्या कर रही थी, पूरी कर रही थी, 500 प्रोडक्ट बेच रही थी, अब इस 500 प्रोडक्ट में बी फर्म ने भी एंटर कर दिया। हो सकता है कि अब ए फर्म 300 ही बेच पाए, क्योंकि बी फर्म ने भी एंटर कर दिया, तो बी फर्म भी तो अपना कुछ प्रोडक्ट बेचेगी। तो जिसकी वजह से क्या होता है, डिमांड डिक्रीज हो जाती है किसकी, ओरिजिनल फर्म की, क्योंकि अब ये जो डिमांड है दो फर्म्स में बट जाती है। तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर राइट है। तो आपको समझ आया कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में अगर फर्म इकोनॉमिक प्रॉफिट अर्न करती है तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ आपकी करेक्ट होगी। ऑप्शन नंबर बी के साथ हम जाएँगे। अगला क्वेश्चन देखिए, a cartel is design to dash output and dash price. यहाँ पर बोला है कि जो कार्टेल बना लेती हैं फर्म्स, क्या कर लेती हैं, कार्टेल बना लेती हैं, एक संगठन बना लेती हैं। वो क्यों बनाया जाता है? आउटपुट को एक्सपेंड करने के लिए, प्राइस को राइज करने के लिए, रिस्ट्रिक्ट लो एंड प्राइस को लो करने के लिए, एक्सपेंड करने के लिए, लोअर करने के लिए, रिस्ट्रिक्ट करने के लिए एंड राइज करने के लिए प्राइस को। अब आप सोचिए, फर्म्स जो होती हैं ओलिगोपोली मार्केट में कार्टेल इसलिए बनाती है, संगठन के साथ इसलिए जुड़ती हैं क्योंकि वो चाहती हैं कि मार्केट के अंदर जो उनका शेयर है वो इंक्रीज रहे, मार्केट पावर्स उनके हाथ में रहे। तो कार्टेल बनाकर वो जो है, जो उनका कट रोड कंपटीशन होता है उसको डिक्रीज करना चाहती हैं। तो इसीलिए हम क्या कहेंगे, कार्टेल बनाकर फर्म क्या करती है, आउटपुट और प्राइस का डिसीजन कंबाइन लेती है, वो आउटपुट को रिस्ट्रिक्ट कर देती हैं और प्राइस उनको कितना बढ़ाना चाहिए या कितना कम करना चाहिए, प्राइस को वो राइज करती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, which of the following statement is correct. कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है? फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़िए, if a given quantity of goods is to be produce and supply, एक गिवन क्वांटिटी ऑफ गुड्स को बनाया जा रहा है, उनकी सप्लाई की जा रही है। मान लो किसी ने कह दिया कि पचास गुड्स बनानी है, ठीक है, मान लो ए फर्म को किसी ने ऑर्डर दिया है कि आपको मेरे लिए पाँच सौ गुड्स बनानी है, तो फिर ऐसे में क्या है, द सप्लाई कर्व, जो फर्म का सप्लाई कर्व है वो इंडिकेट करेगा minimum price of a good expected by each seller. यहाँ पर ये फर्स्ट स्टेटमेंट में क्या बोल रहे हैं कि मार्केट के अंदर एक मिनिमम क्वांटिटी ऑफ गुड्स मान लो बनाई जाती है, कितनी भी हो सकती है वो, और उस सिचुएशन में हर प्रोड्यूसर ये चाहेगा कि वो अगर प्रोडक्शन करता है तो उसको अपनी सप्लाई करने पर एक मिनिमम प्राइस तो मिले। जैसे आपने देखा है ना, कभी भी सप्लाई कब आपका ज़ीरो से स्टार्ट नहीं होता, आपका ऐसे स्टार्ट होता है। तो इसका मतलब हर सप्लायर क्या चाहता है कि जो भी वो प्रोडक्ट बना रहा है मार्केट में उसे अपनी सप्लाई करने पर एक मिनिमम प्राइस तो मिले। तो ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। अगली स्टेटमेंट पढ़िए, the demand function which express the functional relationship between quantity demanded of a good and its own price and ceteris paribus assumption. ये बात सही है। डिमांड फंक्शन क्या करता है, रिलेशनशिप बताता है आपका प्राइस के साथ, उसी गुड्स के प्राइस के साथ, और बाकी जितने भी फैक्टर्स होते हैं, इनकम हो गया, टेस्ट हो गया, प्रेफरेंसेस होता है, उसको हम अदर थिंग्स बीइंग जो है कांस्टेंट मान लेते हैं। तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट बोली गई हैं, तो इसीलिए आप ऑप्शन नंबर सी के साथ जाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, in which of the following condition does a positive consumption externality occurs. कि इनमें दोनों कंडीशंस में से कब जो है पॉजिटिव कंजप्शन एक्सटर्नैलिटी जो है होती है। अब आपको ये समझना होगा पॉजिटिव कंजप्शन एक्सटर्नैलिटी होती क्या है। पॉजिटिव कंजप्शन एक्सटर्नैलिटी का मतलब है कि किसी भी उपभोक्ता के उपभोग करने से जो सेकंड पार्टी है जिसने ना कंज्यूम किया है उसको फ़ायदा हो रहा है। जैसे मान लो अगर आप एजुकेशन लेते हो, एजुकेशन लेने से आप एक, एक अच्छी ह्यूमन बीइंग बनते हो, एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन बनते हो, तो आपके आसपास के लोग जो आपके साथ रहते हैं उन सबको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से क्या होगा, फ़ायदा होगा। तो इसकी, इसका मतलब क्या हुआ, ये हुई पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी।
यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़ते हैं, जब marginal social cost is greater than marginal private cost. यहाँ पर बोल रहे हैं जब मार्जिनल सोशल कॉस्ट की सोसाइटी को होने वाली लागत आपकी ज़्यादा आ रही है मार्जिनल प्राइवेट कॉस्ट। मान लो आपने सोचा है कि आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट आ रही है फिफ्टी रुपीज़, लेकिन सोसाइटी को जो लॉस हो रहा है वो सेवेंटी का हो रहा है, तो ये तो नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी होगी ना कि आपकी वजह से दूसरे लोगों को नुकसान हो रहा है। सेकंड स्टेटमेंट पढ़िए, social marginal benefit is greater than private benefit. ठीक है, मान लो एजुकेशन, एजुकेशन लेने से आपको फ़ायदा हो गया मान लो फिफ्टी रुपीज़ का, लेकिन आपकी एजुकेशन लेने से सोसाइटी को जो फ़ायदा हो रहा है मान लो वो वन फिफ्टी रुपीज़ के रूप में हो रहा है, तो यहाँ पर सोसाइटी को होने वाला फ़ायदा वो ज़्यादा है आपके प्राइवेट बेनिफिट के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर पॉजिटिव कंजप्शन एक्सटर्नैलिटी हुई है। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका यहाँ राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका ऑप्शन नंबर बी में गिवन है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है? अगले क्वेश्चन में है which of the following is firm overriding objective. यहाँ पर यह बोला गया है कि एक जो फर्म होती है वो बेसिकली किस अपने ओवरराइडिंग ऑब्जेक्टिव्स मतलब उद्देश्य को पूरा करना चाहती है। फर्स्ट है maximise economic profit to avoid economic loss. तो एक फर्म का जो ओवरराइडिंग ऑब्जेक्टिव मतलब उद्देश्य होता है जिसको वो सबसे पहले कंप्लीट करना चाहती है वो होता है, वो चाहती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सके, अपने इकोनॉमिक प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सके। अगर हम बात करें इकोनॉमिक प्रॉफिट होता क्या है, इकोनॉमिक प्रॉफिट क्या होता है, एक फर्म ने जितना टोटल रिवेन्यू किया है मतलब जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज एक टाइम पीरियड के दौरान बेची हैं, मान लो पाँच सौ रुपये की गुड्स एंड सर्विसेज की सेल की है, इसमें से क्या करती है एक फर्म, वो क्या करती है अपनी इम्प्लिसिट कॉस्ट, इम्प्लिसिट कॉस्ट का मतलब होता है कि गवर्नमेंट जब एक फर्म अपनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को कंसीडर करे और एक्सप्लिसिट कॉस्ट, एक्सप्लिसिट कॉस्ट मतलब वेज, रेंट, प्रॉफिट, ये सब वेजेस, सैलरी वगैरह माइनस कर दे। अगर हम टोटल रिवेन्यू में से इम्प्लिसिट कॉस्ट और एक्सप्लिसिट कॉस्ट को माइनस करते हैं और फिर एक फर्म को इकोनॉमिक प्रॉफिट होता है, यहाँ पर एक पॉजिटिव वैल्यू आए तो ये एक फर्म का इकोनॉमिक प्रॉफिट होगा। तो हर एक फर्म अपने मैक्सिमाइज करना चाहती है किसको, इकोनॉमिक प्रॉफिट को। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। वो अवॉइड करना नहीं चाहती इकोनॉमिक लॉसेस को, ये गलत है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है due to which of the following reason externality can be positive. अभी मैंने आपको पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी क्या बताया, जब किसी एक के कंजप्शन, ए पर्सन के कंजप्शन से या फिर उसके प्रोडक्शन एक्टिविटी की वजह से बी पर्सन जिसका कोई लेना देना नहीं है उस काम से, उसको फ़ायदा होता है, तो उससे क्या कहते हैं, पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी कहते हैं। अब यहाँ पर ये बोला गया है कि कौन सा, दोनों में से कौन सा रीज़न है जिसकी वजह से पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी होगी। पहला है यूटिलिटी पे डिपेंड करता है positively as well as negatively. आपकी यूटिलिटी इम्पैक्ट होती है पॉजिटिवली भी और नेगेटिवली भी। सेकंड है subsidies are positive externality. Second statement में बोल रहा है कि सब्सिडी जो होती है पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी होती है। अब सब्सिडी पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी होगी या नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी होगी, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आपको सब्सिडी दी किस प्रोडक्ट पे जा रही है। तो आप ये नहीं कह सकते कि सब्सिडी हमेशा आपकी एक पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी है, तो ये तो बात कहना गलत होगा। फर्स्ट स्टेटमेंट को पढ़िए, utility can be impacted positively as well as negatively, तो ये पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी होती है। किसी भी चीज़ से आपको जो यूटिलिटी मिलती है वो यूटिलिटी पॉजिटिवली होगी तो आपकी पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी होगी, अगर वो नेगेटिव है तो नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी है। मान लो आपको भूख लगी है, तो जब आपको उस टाइम बहुत तेज़ भूख लगी है तो उस टाइम खाना प्रोवाइड किया जाता है, उस टाइम आपको मैक्सिमम यूटिलिटी देता है, तो वो चीज़ आपको आपकी यूटिलिटी को इंक्रीज़ करेगी। और एक पर्सन है जिसका पेट भरा हुआ है, आप उसको खाना खिला रहे हैं, तो उसके लिए उसके लिए कोई खासा यूटिलिटी नहीं होगी। तो यहाँ पर एक्सटर्नैलिटी कैन बी पॉजिटिव हो सकती है, वो यूटिलिटी पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आपका जो आंसर है सिर्फ ओनली फर्स्ट जो है वो करेक्ट होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हम जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, which method can help in obtaining a welfare improvement if externality exist. अब यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं कि अगर मार्केट में एक्सटर्नैलिटी है, एक्सटर्नैलिटी आपको समझ आया कि एक बंदे के प्रोडक्शन या कंजप्शन करने की वजह से, मान लो एम पर्सन के प्रोडक्शन या कंजप्शन करने की वजह से एन पर्सन जिसका उस प्रोडक्शन व कंजप्शन से कोई लेना देना नहीं है, उसको या तो फ़ायदा होता है या नुकसान होता है। अब ये क्या कह रहे हैं कि अगर आपको सोसाइटी में वेलफेयर करना है, इम्प्रूवमेंट करनी है और एक्सटर्नैलिटी को अच्छा नहीं माना जाता, तो अब आप क्या करोगे, वेलफेयर को इम्प्रूव करने के लिए आप क्या करोगे? फर्स्ट है रेगुलेशन लगा देना, सेकंड है assigning property rights and bargaining, अगर हम हमारे हमारे किसी प्रोडक्शन की वजह से नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी फैल रही है, ठीक है, मान लो सिगरेट का प्रोडक्शन हो रहा है तो गवर्नमेंट उसको रोकने के लिए क्या कर रही है, उसके रोकने के लिए टैक्स लगा देती है। तो ये गवर्नमेंट ने क्या किया, रेगुलेशन लगा दिया। कोई प्रॉपर्टी थी जिसका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, गवर्नमेंट ने वहाँ पर एक्सटर्नैलिटी की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए प्रॉपर्टी राइट डिफाइन कर दिए, तो जिसकी वजह से वेलफेयर पर अब इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, लोगों का वेलफेयर होगा। तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी के साथ हम जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आपको बोला है which of the following is correct regarding public good. First है पब्लिक गुड, इनमें किसी तरह का कोई कंपटीशन नहीं होता, आप किसी को निकाल भी नहीं सकते, ये बात सही है। रोड हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया, लॉ एंड ऑर्डर हो गया, ना तो इनमें किसी तरह का कोई कंपटीशन होता है और ना ही आप इनको यूज़ करने से किसी को निकाल सकते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, according to Keynes which of the following is a component of demand for money. अब आपको पता है केन्स ने transaction demand for money, precautionary और स्पेकुलेशन। ट्रांजैक्शन होता है कि लेन देन के लिए जो डेली यूज के खर्चे हैं, प्रिकॉशन होता है सावधानिक उद्देश्य है कि फ्यूचर में कोई दुर्घटना हो सकती है उसके लिए आप आज प्रेजेंट में पैसा बचा रहे हो। स्पेकुलेशन होता है सट्टा उद्देश्य। इन तीनों उद्देश्यों के लिए ही डिमांड फॉर मनी की बात की थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is correct regarding the revision of the base year of national accounting 2004 to 2011-12। आपको पता है कि हमने जो हमारे नेशनल इनकम को मेज़र करने के लिए जो अकाउंटिंग ईयर था उसको चेंज किया था। पहले हमारा था 2004-5 बेस ईयर था, उसको चेंज कर कर 2011-12 किया गया था। अब कौन सी स्टेटमेंट जो है इसके बारे में करेक्ट है? Growth rate will be measured by at constant market price. आज के टाइम पर जो ग्रोथ रेट है उसको अगर हम मेज़र करते हैं, वो कैसे मेज़र करते हैं? जीडीपी को कांस्टेंट प्राइस पर, कांस्टेंट मार्केट प्राइस पर मेज़र आज के टाइम में किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट है। सेकंड पढ़िए, अर्लियर पहले जो है ग्रोथ को मेज़र किया जाता था, कैसे मेज़र किया जाता था? आपकी जीडीपी होती थी उसको आप फैक्टर कॉस्ट पे मेज़र करते थे और कांस्टेंट प्राइस पर मेज़र करते थे। तो ये बात भी बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर ए और बी ऑप्शन बिल्कुल आपका राइट है, ऑप्शन नंबर सी के साथ आप जाओगे।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 122 में क्या बोला गया है, what is the meaning of evergreening of loan. Evergreening of loan का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है लोन अप्रूव हो जाता है 24 घंटे के अंदर, या फिर वेविंग ऑफ मतलब गवर्नमेंट इंटरेस्ट नहीं लेती बैंक से इस लोन पर, या फिर bank give additional loan to existing borrowers, या फिर बैंक क्या करते हैं एडिशनल लोन देते हैं जो आज के टाइम में उनके बोरोवर्स हैं, या फिर फोर्थ स्टेटमेंट है government provide loan to bank to meet their loss. Government बैंकों को लोन देती है ताकि वो अपने लॉस को क्या कर सके, कवर कर सके। एवर ग्रीनिंग ऑफ लोन को एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लो ए पर्सन ने बैंक से लोन लिया, ए पर्सन ने क्या किया है, बैंक से लोन लिया पचास हज़ार का। अब ये जो ए पर्सन है, मान लो बैंक को क्या नहीं कर पाया, पैसे वापस नहीं कर पाया, मतलब कोई भी फाइनेंशियल इशू हो सकता है, तो बैंक क्या कहता है, इसको नॉन परफॉर्मिंग असेट्स में वो डिक्लेयर कर देगा कि ये वाला पैसा जो है अब नहीं आएगा। तो बैंक क्या करते हैं कि उनका पैसा ना डूबे, वापस आ जाए, तो वो क्या करेंगे, इस ए बंदे को ही, इस ए बंदे को एडिशनल लोन देंगे, अपने एक फंड में से एडिशनल लोन देंगे और ये कहेंगे कि जो तेरा पहले वाला लोन चल रहा था उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट चुका देते हैं उस लोन से और एक नया लोन स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, आपको समझ आया? बैंक क्या करते हैं, एडिशनल लोन दे देते हैं ताकि जो बोरोवर है वो पिछले वाले लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट या उसका कुछ अमाउंट क्या करे, जो है वो चुका दे। तो इसका मतलब क्या है कि हमेशा क्या करना, लोन को कंटिन्यू रखा जाता है। तो ऐसा बैंक इसलिए करते हैं ताकि उनकी नॉन परफॉर्मिंग असेट्स जो है वो ना बने। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following would lead to a country to a rating downgrade by the rating agencies. आपको पता है कि किसी भी कंट्री में रेटिंग एजेंसीज होती हैं जो कि उस कंट्री को रेट देती है, एक वैल्यू असाइन करती हैं। अब क्वेश्चन में ये बोल रहे हैं कि कौन-कौन सी रेटिंग किसी भी कंट्री की जो रेटिंग है वो डाउनग्रेड मतलब नीचे कब आती है, उसके लिए कौन-कौन से फैक्टर जो है जिम्मेदार होते हैं। ठीक है, मान लो इंडिया की जो रेटिंग एजेंसी है जो रेट करती है, वैल्यू असाइन करती है इंडिया को, वो कब वो नीचे की तरफ असाइन करेंगे। फर्स्ट है, अगर किसी कंट्री का हाई फिस्कल डेफिशिएट होगा, उसको दूसरे देशों का पैसा ज़्यादा चुकाना होगा, तो फिर उस कंट्री की क्या होगी, रेटिंग कैसी होगी, डाउनग्रेड होगी, नीचे की तरफ होगी, बात सही है।
अगर किसी कंट्री में हाई करंट अकाउंट क्या है, हाई करंट अकाउंट डेफिशिएट है और उसके पास लो फॉरेन रिजर्व्स हैं, कि विदेशों से पैसा उसके पास है ही नहीं जो रिजर्व्स के रूप में होता है, तब भी उस कंट्री को जो रेटिंग असाइन की जाएगी वो नीची होगी। तो ये दो ही फैक्टर्स होते हैं जो रेटिंग असाइन करते टाइम फाइनेंशियल पोजीशन उस कंट्री की देखी जाती है। किसी भी कंट्री का स्टॉक मार्केट का इससे कोई लेना देना नहीं होता। ऑप्शन नंबर फर्स्ट और राइट सेकंड आपका राइट है, तो आप ऑप्शन नंबर क्या करोगे, बी के साथ जाओगे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what is an revenue deficit. आपसे इफेक्टिव रिवेन्यू डेफिशिएट का फॉर्मूला पूछा गया है। इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिशिएट की अगर हम बात करें तो क्या होता है इसका फॉर्मूला, रिवेन्यू हमारा जो डेफिशिएट होता है उसमें से जो गवर्नमेंट ना, स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती थी, स्टेट गवर्नमेंट को ग्रांट देती है। आप लोगों को पता है सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, स्टेट गवर्नमेंट को ग्रांट देती है किसी भी पर्पस के लिए, और स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है, उस ग्रांट से कोई ना कोई असेट्स का क्रिएशन कर लेती है, ठीक है, कैपिटल क्रिएशन कर लेती है। तो क्या होता था जब रिवेन्यू डेफिशिएट होता था तो इस असेट्स क्रिएशन को हम कैपिटल अकाउंट में या कैपिटल एक्सपेंडिचर में कंसीडर नहीं करते थे। तो ये क्या है, ये कॉन्सेप्ट जब लेके आया गया इफेक्टिव रिवेन्यू डेफिशिएट का, तो इसमें क्या बोला गया कि एक्चुअल में रिवेन्यू डेफिशिएट वो नहीं है जो रिवेन्यू डेफिशिएट दिखाता है, हम रिवेन्यू डेफिशिएट को कंसीडर नहीं करेंगे। उन्होंने कहा हम इफेक्टिव रिवेन्यू डेफिशिएट को कंसीडर किया करेंगे। इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिशिएट होता है रिवेन्यू डेफिशिएट में से आप माइनस करते हैं ग्रांट्स और एड्स जो कि कैपिटल असेट्स के क्रिएशन के लिए दी जाती है। It is the difference of revenue deficit and grants for the creation of capital assets. Option number D आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which of the following is correct regarding of outcome budget. Outcome budget मतलब एक ऐसा बजट जो कि किसी की प्रोग्रेस रिपोर्ट को शो करता है। जैसे कि हमारा जब रिजल्ट आता है, मान लो स्कूल में आपका रिजल्ट क्या आता है तो वो क्या होता है, आपका आउटकम होता है। मान लो फोर्थ क्लास में आप आए थे, अ, फर्स्ट और फिफ्थ में आप आए थे सेकंड, तो आप क्या करते हो, अपने पिछले एनुअल रिजल्ट का कंपैरिजन इस एनुअल रिजल्ट के कंपैरिजन से करते हो। जब आप आउटकम, आउटकम से रिजल्ट को क्या करते हो, कंपेयर करते हो, तो उसी तरह से बजट में भी क्या होता था, पहले आउटकम बजट को फॉलो किया जाता था।
आउटकम बजट एक प्रोग्रेस कार्ड था जिसमें वेरियस मिनिस्ट्री, वेरियस डिपार्टमेंट जो है अपने प्रीवियस एनुअल बजट से कंपैरिजन करते थे कि पिछले साल बजट में ये प्रोग्राम्स आए और हमने इतना खर्चा किया, ये हमारा रिजल्ट था, इस बार हमने बजट में ये प्रोग्राम्स को अपनाया और इस बार हमारा ये रिजल्ट रहा। जब आप आउटपुट का आउटपुट से कंपैरिजन करते हैं और रिजल्ट देखते हैं तो उसको बोलते हैं आउटकम बजट बोलते हैं। तो यहाँ पर it reflect the it reflect the item allocation of resources and reflected under last general budget prepared by ministry of government. यही बात मैंने आपको समझाई कि जो लास्ट बजट है करंट वाले को उससे कंपेयर करते हैं उसके आउटकम से, तो ये बात सही है और रिसोर्सेज के एलोकेशन भी इससे रिफ्लेक्ट होता है। सेकंड स्टेटमेंट में बोला है कि ये 2005 में स्टार्ट हुआ था। ये 2005 में स्टार्ट नहीं हुआ था, ये 2006-7 में इस आउटकम बजट के कॉन्सेप्ट को लेके आया गया था। तो यहाँ पर सिर्फ ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका राइट है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following is an example of adverse selection. इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे क्योंकि काफ़ी आसान क्वेश्चन है, मैं आपको क्वेश्चन समझा देती हूँ। एडवर्स सिलेक्शन असिमेट्रिक इंफॉर्मेशन की एक प्रॉब्लम है। जब हम क्या करते हैं, मार्केट में गुड्स को परचेस करते हैं या सेल करते हैं, उस टाइम पर ये प्रॉब्लम अराइज होती है कि हम सही वस्तु का चुनाव नहीं कर सकते। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एग्जाम्पल एडवर्स सिलेक्शन का नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है which of the following is correct regarding monopoly power in a market. Monopoly power अगर मार्केट में है तो क्या मतलब है? इससे प्रोड्यूसर का सरप्लस बढ़ेगा, सही बात है। It lead to lower price, पर आपको पता है मोनोपोली वाला तो क्या करता है, ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस को बढ़ाने की कोशिश करता है ताकि वो अपने प्रॉफिट को इंक्रीज कर सके। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो हो जाएगी राइट, लेकिन सेकंड स्टेटमेंट हो जाएगी रॉन्ग, क्योंकि कभी भी वो नहीं चाहेगा कि प्राइस को कम किया जाए, क्योंकि उसका मोटिव ही प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने का होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। यह अगला क्वेश्चन क्या है, ये आपका फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है। यहाँ पर आपसे पूछा है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में देखिए रियल इंटरेस्ट रेट को कैसे निकाला गया है, नॉमिनल इंटरेस्ट रेट में से इन्फ्लेशन को माइनस कर दिया, यही बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है यहाँ पर इसकी। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, who has written the tragedy of commons. Tragedy of commons जो है किसके द्वारा लिखी गई थी? ये गार्ट हार्डिन ने लिखी थी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 130, which of the following does not provide an incentive to reduce negative externality. दिए गए ऑप्शंस में से कौन सी बात ऐसी है जो कि नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी, मतलब नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी का मतलब आप समझे कि आपकी वजह से दूसरों को नुकसान हो रहा है, उसको कम करने के लिए आपको प्रेरित नहीं करते। जब आपको पता है कि आपकी प्रोडक्शन या कंजप्शन से दूसरे को लॉस हो रहा है, लेकिन फिर भी आपको कोई ऐसा इंसेंटिव नहीं मिलता कि आप क्या करें, उसको क्या करें, कम करें, ठीक है। A merger with affected firm, जो मर्ज कर लिया जाता है, हम मर्ज कर लेते हैं जो फर्म अफेक्ट होती है उसके साथ। सेकंड है बार्गेनिंग अमंग फर्म्स, जो मार्केट में जो फर्म होती हैं वो आपस में बार्गेन करती हैं। तो यहाँ पर इनमें से कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं है जो कि आपको इंसेंटिव दे। इंसेंटिव मतलब गवर्नमेंट आपको एफर्ट्स करे, टैक्स लगाए, जिस तभी तो आप नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी को कम करोगे। तो यहाँ पर तो ऐसा नहीं हो रहा। फर्स्ट ऑप्शन में बोल रहे हैं कि आप मर्ज कर लो जो फर्म इफेक्ट हुई है उसके साथ। सेकंड ऑप्शन में बोल रहे हैं बार्गेन कर लो, मतलब आपस में सलाह मशवरा कर लो, थोड़ी बार्गेनिंग कर लो, उससे सब सॉर्ट आउट हो जाएगा। पर इन दोनों चीज़ों से नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी कम नहीं हो सकती। तो यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर सी के साथ जाओगे कि नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी को कम करने का इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर टैक्सीज होता, यहाँ पर रेगुलेशन होता, वो तो एक इंसेंटिव हो सकता था नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी को कम करने का। अगला क्वेश्चन देखिए, रोनाल्ड कोज ने क्या कहा that under perfect competition private and social cost will be equal. अगर परफेक्ट कंपटीशन है, प्राइवेट कॉस्ट और सोशल कॉस्ट, प्राइवेट मतलब एक जो किसी चीज़ को बनाने में एक फर्म की आ रही है, सोशल कॉस्ट मतलब सोसाइटी को उससे जो एडिशनल लॉस उठाना पड़ता है वो इक्वल है। इन्होंने कहा दोनों प्राइवेट कॉस्ट भी और सोशल कॉस्ट इक्वल है। और कब इक्वल है? परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन है, प्राइवेट कॉस्ट और सोशल कॉस्ट इक्वल है। तो ये जो प्रॉब्लम होती है मार्केट एक्सटर्नैलिटी की, इसको हम किस नाम से जानते हैं? आपको समझ आया? परफेक्ट कंपटीशन है, ठीक है, और side by side private cost और जो सोशल कॉस्ट है वो बराबर है, और इस वाली जो प्रॉब और मार्केट में एक्सटर्नैलिटी है, तो इस प्रॉब्लम को रोनाल्ड कोज ने क्या बोला है? इसको बोला है स्पिल ओवर इफेक्ट के नाम से जाना जाता है कि सब पर इसका प्रभाव जो है वो पड़ेगा।
ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is correct regarding community surplus. Community surplus मतलब टोटल जितना भी सरप्लस होता है उसको जब जोड़ दिया जाता है तो वो कम्युनिटी सरप्लस बन जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कम्युनिटी सरप्लस में एक प्रोड्यूसर का सरप्लस और इसके अंदर प्रोड्यूसर सरप्लस के साथ साथ एक कंज्यूमर का जो सरप्लस है, consumer surplus plus producer surplus को जब ऐड कर दिया जाता है तो वो आपका कम्युनिटी सरप्लस बन जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है the difference between gross value of output मतलब G V O and gross value added, इनमें क्या किस चीज़ का डिफरेंस होता है। मतलब ये तो है जी वी ओ और ये है जी वी ए। अगर हम बात करें जी वी ओ की, जी वी ओ क्या होता है, मान लो एक टाइम पीरियड के दौरान एक साल में जो भी गुड्स एंड सर्विसेज, जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज एक इंडस्ट्री द्वारा या एक फर्म्स द्वारा या इंडस्ट्रीज द्वारा बनाई जाती है, जब हम उस वैल्यू में से इंटरमीडिएट्स गुड, इंटरमीडिएट्स मतलब मध्यवर्ती वस्तुएँ जो होती हैं उसको नहीं निकालते, तो वो चीज़ होती है आपकी ग्रोस वैल्यू ऑफ आउटपुट। समझ आई कि gross value of output represent the total value of all goods and services produced by a industry without deducting the value of intermediates good. मध्यवर्ती जो उपभोग होता है या मध्यवर्ती वस्तुएँ जो होती हैं इसके अंदर शामिल होती है, किसके अंदर, जी वी ओ में। लेकिन अगर हम बात करते हैं जी वी ए की, तो हम इसमें से इंटरमीडिएट कंजप्शन मध्यवर्ती वस्तुओं को नहीं शामिल करते क्योंकि वो पहले ही फाइनल गुड्स में इंक्लूड होती हैं। तो इन दोनों के बीच में एक यही डिफरेंस होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है which of the following is correct regarding externality. Externality को लेकर कौन सी बात करेक्ट है? The existence of externality prevents the achievement of Pareto optimality even perfect competition prevail. यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि जब मार्केट में एक्सटर्नैलिटी होती है तब भी आप अचीव कर सकते हैं पैरेटो ऑप्टिमैलिटी, परफेक्ट कंपटीशन चाहे मार्केट में पाया जाए।
एंड एक्सटर्नैलिटी की यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन में भी आपको एक्सटर्नैलिटी दिखाई दे सकती है, आपके रिसोर्सेज का रीएलोकेशन या गलत एलोकेशन हो सकता है ये। An externality occurs when a decision cause benefit to individual और group other than the people making the decision. Second statement में बोल रहा है कि एक्सटर्नैलिटी वो चीज़ होती है कि जब किसी के प्रोडक्शन या कंजप्शन डिसीजन से उसको उतना फ़ायदा नहीं हो रहा लेकिन दूसरे पर्सन को हो रहा है। मान लो पी बंदे ने कोई अच्छी चीज़ का कंजप्शन किया, मान लो पी पर्सन ने एजुकेशन ली, उसको चाहे उस एजुकेशन का उतना फ़ायदा नहीं हो रहा लेकिन उसके आसपास वाले लोगों को बहुत फ़ायदा हो रहा है, तो ये जो एक्सटर्नैलिटी है, क्या ये एक्सटर्नैलिटी है? तो यहाँ पर देखो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका बिल्कुल राइट है। फर्स्ट ऑप्शन में बोला है कि एक्सटर्नैलिटी एग्जिस्ट तो करती है और पैरेटो ऑप्टिमेलिटी जो है, पैरेटो ऑप्टिमेलिटी एग्जिस्टेंस में एक्सटर्नैलिटी हो सकती है, ये गलत है, क्योंकि पैरेटो ऑप्टिमेलिटी का मतलब है कि मार्केट में किसी भी तरह का डिस्टर्बेंस नहीं है, तो ये तो नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर सेकंड के साथ हम जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following statement is correct regarding capital output ratio. Capital output ratio होता है कि मान लो कैपिटल हो गया ये, आउटपुट हो गया ये। कैपिटल मतलब मान लो आपने पाँच रुपये लगाए तब आप एक रुपये का आउटपुट बना पा रहे हो, तो ये होता है कैपिटल आउटपुट रेशो। अब क्वेश्चन में बोला है कि इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट है कैपिटल आउटपुट रेशो शो करता है रिलेशनशिप किसके बीच में, इन्वेस्टमेंट आप कितना करोगे और जीडीपी की ग्रोथ रेट कितनी होगी। ये इसको अगर मैं इन्वेस्टमेंट कह दूं और इसको मैं अगर जीडीपी कह दूं तो कोई गलत बात तो नहीं होगी, यही तो है। कैपिटल को इन्वेस्टमेंट बोल दिया, आउटपुट को जीडीपी बोल दिया, तो ये बात बिल्कुल सही है। Higher the capital output ratio higher the efficiency of capital. अगर आपका कैपिटल आउटपुट रेशो ज़्यादा होगा तो मतलब आप ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर रहे हैं, नहीं। मान लो पहले आपको किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए पाँच रुपये इन्वेस्ट कर कर एक रुपये का प्रोडक्ट बन जाता था, अब दस रुपये लगाकर अगर एक का प्रोडक्ट बनेगा तो ये तो गलत हो जाएगा, तो आपकी एफिशिएंसी का मतलब यहाँ पर क्या है, कम हो गई है ना, तो ये भी क्या हो जाएगा, सेकंड स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट है, तो ऑप्शन नंबर बी के साथ आप जाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है which of the following is correct regarding the MCA ministry of corporation affairs.
21 इनिशिएटिव जो लॉन्च किया गया था ministry of corporate affairs, corporate sector के लिए गवर्नमेंट ने ministry of corporate affairs 21 एक इनिशिएटिव था वो लॉन्च किया था। अब उसके बारे में क्या स्टेटमेंट करेक्ट है? तो सबसे पहली और इम्पोर्टेंट बात, जो ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स है ये क्या चाहता था? ये चाहता था जो इनिशिएटिव 21 लाया गया था इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि जितना हो सके इजी हो सके, सिक्योर और एक्सेसिबल जो भी सर्विसेज कॉरपोरेट सेक्टर के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स ने बनाई है वो सबको मिले, कॉरपोरेट आइडेंटिटीज़ को उसका फ़ायदा हो, प्रोफेशनल्स को उसका फ़ायदा हो, जनरल पब्लिक को भी उसका फ़ायदा हो। यही इसका एम सी ए 21 का मेन ऑब्जेक्टिव था। बाकी कंपनी एक्ट 1956 के तहत इसे नहीं बनाया गया था, ये बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है यही इसका मेन ऑब्जेक्टिव था इस इनिशिएट को लॉन्च करने का। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ आप जाओगे, ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है the difference principle of justice required that all economic inequalities be arrange so that they are. यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि difference principle of justice, justice होता है कि किसी के साथ पक्षपात नहीं होना चाहिए, डिफरेंस होता है कि हर कोई बंदा एक दूसरे से डिफरेंस होता है। तो डिफरेंस प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस कि किसी के साथ पक्षपात ना हो, ये सिद्धांत क्या कहता है कि बेनिफिट होना चाहिए किसको, बेनिफिशियल टू लीस्ट एडवांटेज, मतलब जिस तक फ़ायदा नहीं पहुंचता, जो बंदा आखिरी में बिना फ़ायदे के रह जाता है उसको भी फ़ायदा पहुंचना चाहिए, ये प्रिंसिपल ये कहता है। सेकंड बात, सेकंड जो ये डिफरेंस प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस ये कहता है कि जितने भी मेंबर्स होते हैं उन सबको आप फेयर अपॉर्चुनिटी दो, ठीक है। मान लो किसी एक जगह पर, किसी एक पोस्ट पर ऐसे ही रिश्वत से किसी पर्सन को जॉब मिल जाती है, तब हम क्या कहते हैं कि यहाँ पर तो हमें एक फेयर अपॉर्चुनिटी भी नहीं मिल रही उस गेम में या उस जॉब में पार्टिसिपेट करने की। तो डिफरेंस प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस ये कहता है कि जितने भी मेंबर्स हैं अंडर कंडीशन उनको एक फेयर अपॉर्चुनिटी मिले ताकि उनके साथ कोई जस्टिस इनजस्टिस ना हो। तो यहाँ पर बोली गई दोनों ही बातें करेक्ट हैं, तो ऑप्शन नंबर बी के साथ आप जाओगे।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन 138, यहाँ पर बोला गया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो गवर्नमेंट ने अपना एक मुहिम शुरू की थी उसके बारे में कौन-कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। सबसे पहली बात, ये 22 जनवरी को लॉन्च हुई थी, पानीपत शहर से ये लॉन्च हुई थी और इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि प्रोटेक्शन करना गर्ल चाइल्ड एजुकेशन, ये बात बिल्कुल सही है। सेकंड पढ़िए, it aim to address the issue. क्या हो रहा था हरियाणा के अंदर, सबसे ज़्यादा जो सेक्स रेशो था वो ज़्यादा गिर रहा था, चाइल्ड सेक्स रेशो भी बहुत डिक्लाइन हो रहा था, तो लोगों को इसके बारे में अवेयर करना, अवेयर करना, अवेयरनेस फैलाने के लिए ये कैंपेन चलाया गया था। इसका ओवरऑल अगर हम ऑब्जेक्ट बात करें तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये भी था कि फीमेल्स और मेल के बीच में क्या था, काफ़ी बायसनेस थी, काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मेल को मिल जाती थी, फीमेल्स को उतनी नहीं प्रोवाइड की जाती थी। तो ये कहा गया कि हम क्या करेंगे, इस बायसनेस को ख़त्म करेंगे, जो सिलेक्टिविज्म है इसको ख़त्म किया जाएगा और गर्ल को भी, गर्ल चाइल्ड को भी एजुकेशन मिले, ये गवर्नमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव था। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पानीपत के अंदर इस, इस आप कह सकते हो स्कीम को लेकर आए थे, तो ये बात बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर बोली गई सारी बातें करेक्ट हैं, ऑप्शन नंबर बी के साथ आप जाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, अगले क्वेश्चन में बोला गया है a firm generating a negative externality. एक फर्म नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी फैला रही है, मतलब उसके प्रोडक्शन करने की, मान लो ए फर्म है, उसके प्रोडक्शन के करने की वजह से दूसरों को क्या हो रहा है, सोसाइटी को नुकसान हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर उनके ऊपर एफिशिएंट आउटपुट वो कब बना सकती है, तो हमने पढ़ा था कि जब एक कोई भी फर्म नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी को क्या करती है, फैलाती है, तो मतलब उसके प्रोडक्शन या कंजप्शन करने की वजह से दूसरों को नुकसान हो रहा है, तो वो आउटपुट कब बना सकती है एफिशिएंट, जब उस पर क्या लगा दिया जाए, टैक्स को क्या कर दिया जाए, इम्पोज कर दिया जाए। और कितना टैक्स इम्पोज किया जाएगा, हम क्या करें, उस पर एक्साइज टैक्स इम्पोज कर दें फर्म पर, और कितना इम्पोज करें, social marginal cost. Social marginal cost में से जो फर्म की प्राइवेट मार्जिनल कॉस्ट है। देखो नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी को रोकने का एक ही तरीका है कि आप टैक्स लगा दो, और टैक्स कितना लगाओ, मान लो यहाँ पर एक्साइज टैक्स है, मतलब शुल्क है, केंद्रीय शुल्क है, ये कितना लगाया गया है फर्म पर, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है, मैं समझा देती हूँ आपको। एक्साइज टैक्स इम्पोज किया गया है फर्म पर, कितना लगाया गया है वो, सोशल मार्जिनल कॉस्ट। मान लो सोसाइटी को सोसाइटी कोई एक प्रोडक्शन हुआ, ए फर्म ने प्रोडक्शन किया, सोसाइटी को लॉस हो रहा है 150 का, और जो फर्म है, फर्म की जो कॉस्ट आ रही है वो कितनी आ रही है, हंड्रेड आ रही है। अब आप क्या कर रहे हो, हंड्रेड से फिफ्टी के बीच में एक डिफरेंस है फिफ्टी का। अब इस फर्म के ऊपर फिफ्टी रुपीज़ आप टैक्स लगा देते हो। जब आप फिफ्टी टैक्स लगाते हो तो इसको हंड्रेड बियर करना पड़ रहा है, अब इसका भी हंड्रेड हो गया, मतलब वन। अब आप क्या कर रहे हो, कितना टैक्स लगा रहे हो, जो सोसाइटी को नुकसान हो रहा है उतना ही आपने क्या कर दिया, टैक्स लगा दिया। तो यही तरीका है नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी को क्या करने का, रोकने का। तो एक्साइज टैक्स इम्पोज किया जाएगा फर्म के ऊपर, तो यही तरीके से आप एक्सटर्नैलिटी को रोक सकते हो, नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, who give the impossibility theorem. आपको पता है ये किसने दी थी, केनेथ एरो जो है इम्पॉसिबिलिटी थ्योरम दी थी। उसने चार से पांच प्रिंसिपल भी जो है वहाँ पर डिस्कस किए थे। तो ऑप्शन नंबर डी ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज हमारे 140 क्वेश्चन डिटेल में हो चुके हैं। I hope so आपको समझ आए होंगे। अब हमारे 60 क्वेश्चंस रहते हैं। कोशिश रहेगी कि दो वीडियोस में ये question paper आपका कंप्लीट हो जाए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना एंड आप हमारे Telegram channel economics by DD से भी जुड़ सकते हैं। Thank you so much for watching this.